नमस्कार दोस्तों, Farming Knowledge इस यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, थंबनेल देख के आप जानने के लिए उत्सुक हो कि एक एकड़ में चंदन का प्लांटेशन करके सालाना 5 लाख से ज़्यादा कैसे कमाया जा सकता है। तो दोस्तों सही है, आप एक एकड़ में चंदन का प्लांटेशन भी कर पाओगे और हर साल उसी एक एकड़ से 5 लाख से ज़्यादा भी कमा पाओगे। दोस्तों, बहुत से किसान सोचते हैं कि चंदन लगाने के बाद 15 साल 20 साल तक कौन रुकने वाला है, तो उनकी बात भी सही है। अगर किसी किसान के पास एक एकड़ ही ज़मीन है तो वो यही सोचेगा कि अगर एक एकड़ में चंदन लगाया जाए तो हर दिन का गुजारा कैसे चलेगा। तो इसलिए बहुत से किसान chandan farming करने के लिए पीछे हट जाते हैं। तो इसी टॉपिक के ऊपर मैं आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूँ और मेरा भी यही आगे का प्लान है। दोस्तों, चंदन प्लांटेशन के वीडियो मैंने बनाए हुए हैं, अगर वो वीडियो देखे नहीं तो वो आप ज़रूर जाके देखिए। उसमें मैंने चंदन का डिस्टेंस कितना लेना है, उसके लिए लगने वाले होस्ट कौन से हैं और अन्य जानकारी बताई हुई है। चंदन लगाते समय आपको आसानी हो जाएगी। दोस्तों, प्लांटेशन के बाद जब चंदन के पेड़ डेढ़ साल के हो जाएंगे तब आपको चंदन के दोनों लाइन के बीच में आपको सहजन यानी मोरिंगा, मराठी में हम उसको शेवगा कहते हैं, सस्बेनिया यानी हदगा, इनका प्लांटेशन करना है। आप इनका प्लांटेशन चार बाय चार फीट पर कर सकते हो। वीडियो में आप सागवान का पेड़ देख रहे हो, उसी लाइन में आप इनका प्लांटेशन कर सकते हो। तो आप सोच रहे होगे कि मोरिंगा से हम इसका प्रोडक्शन लेंगे, लेकिन आपको इसका प्रोडक्शन नहीं लेना है। दोस्तों, इसका इस्तेमाल हम चारे के लिए करने वाले हैं। आपको एक एकड़ में यही प्लांटेशन करना है। इसके साथ आप तुती भी लगा सकते हो। दोस्तों, जब आप चंदन का प्लांटेशन करोगे तो उसके साथ आप नीम सुरू भी लगाने वाले हो। तो एक एकड़ से आप इतना चारे का प्रोडक्शन करोगे, उस चारे पर आपकी 20 बकरियां जो है आराम से अपना गुजारा कर सकती है। आपको सिर्फ सूखे चारे की व्यवस्था करनी होगी। सुरू और नीम की हमें प्रूनिंग करनी होती है तो वो भी हमें चारे में मिलने वाले हैं। बकरियां दोनों को भी खाती है। नीम के खाने से बकरियों में डीवर्मिंग का काम हो जाता है। हदगा, सहजन और तुती से हमें बहुत सारा चारा मिलने वाला है। हम इसको हर बार कटिंग करने वाले हैं, इसलिए अगर ये ज़्यादा बड़े हो जाएंगे तब इसकी छांव चंदन पर नहीं पड़ सकती, तो आप बेफिक्र रहिए। आप अपने खेत में बाउंड्री पर नेपियर ग्रास भी लगा सकते हो, शेवरी भी लगा सकते हो। जो बकरियां खाती है वही सभी चीज़ें आप बाउंड्री पर लगा सकते हो। सुबाबुल आप मत लगाना, क्योंकि मैंने ऐसा सुना है कि सुबाबुल अपने नज़दीक वाले पेड़ को आने नहीं देता। तो मुझे इतना पता नहीं कि ये सच है या झूठ। अगर आपको पता रहेगा तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मोरिंगा और हदगा लगाने से चंदन को होस्ट प्लांट भी मिल जाएगा। फिर दोस्तों, आपको आपके पूरे फार्म में बाउंड्री पर जाली वाला कंपाउंड करना है और आपके खेत में मुर्गियों के लिए शेड बनाना है। इससे आपका फ्री रेंज मुर्गी फार्म का सेटअप तैयार हो जाएगा। अगर आपकी बकरियों के लिए आप अपने खेत के नज़दीक शेड बना सकते हो तो अच्छी बात है। दोस्तों, इन सब चीज़ों से आपका पूरा फ़ायदा होने वाला है। हम आगे जानेंगे कि कैसे होने वाला है। इससे चंदन को कोई भी नुकसान नहीं होगा, उल्टा चंदन को इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। खेत में निकलने वाले चारे पर आपकी बकरियों का गुजारा होगा और यही चारा आप मुर्गी को भी डाल सकते हो। खेत में जाली लगाने से खेत की सुरक्षा भी हो जाएगी और आप अपने मुर्गियों को खेत में खुला भी छोड़ पाओगे।
मुर्गियां खेत में घूमकर खेत में से कीड़े, खरपतवार और अन्य प्रकार से अपना खाना खा लेगी, जिससे आपको खाने के ऊपर लगने वाली कॉस्ट बच जाएगी। मुर्गियों की वजह से चंदन पेड़ पर लगने वाली दीमक पर नियंत्रण हो जाएगा। ज़मीन में रहने वाले वाइट ग्रब यानी सफ़ेद लट, मराठी में हम उसको हुमनी कहते हैं, ये तैयार होने से पहले ही इन पर नियंत्रण हो जाएगा। मुर्गियों की वेस्ट से और बकरियों की वेस्ट से चंदन और बाकी पौधों को खाद भी मिलेगी। मुर्गियों की वेस्ट की वजह से ज़मीन में केचुओं की पैदावार बढ़ जाएगी, जिससे ज़मीन नरम होने में आपको मदद मिलेगी और मुर्गियों को केचुए के खाने से अच्छा खाना भी मिलेगा। तो देखा जाए तो आपको इनमें कम पैसा इन्वेस्ट करके ज़्यादा प्रॉफिट मिलने वाला है। तीन साल बाद आप अपने बकरियों को खेत में चरवाने के लिए खुला भी छोड़ सकते हो। इससे आपको खेत में से खरपतवार निकालने की झंझट भी नहीं रहेगी। आप एक एकड़ में पाँच हज़ार से दस हज़ार तक देसी मुर्गी का पालन कर सकते हो। अगर आपने पाँच हज़ार मुर्गी भी पाली तो आप साल में देसी मुर्गी के सिर्फ दो बैच भी लोगे। अगर एक मुर्गी के पीछे आप सौ रुपये भी कमाओगे तब भी एक बैच में आप पाँच लाख तक की कमाई कर सकते हो। दोस्तों, इसमें मैंने कुछ बड़ा चढ़ा के कैलकुलेशन नहीं किया है। अगर आप देसी मुर्गी अपने घर पर पाल रहे हो तो आपको पता रहेगा कि एक देसी मुर्गी कितने तक बिक सकती है और आप देसी मुर्गी को बढ़ने के लिए पाँच छः महीने भी देने वाले हो तो इससे इनका वेट भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। ऊपर से इसमें आपको कम से कम फूड कॉस्ट आने वाली है, तो खाने का खर्चा आपको इसमें बच जाता है। आपको सिर्फ चूजे लाने हैं और डेढ़ महीने बाद उन्हें खुला छोड़ देना है। अगर आप मार्केट से मुर्गियों का फूड लाओगे तो ये मुर्गियाँ चार महीने में आप बेच सकते हो, तो साल में आप तीन बैच आराम से ले सकते हो। और आप चार साल तक भी बीस बकरियाँ पालोगे तो उनसे आपको सालाना दो लाख तक की आराम से कमाई मिल जाएगी। चार साल तक मैं इसलिए कह रहा हूँ कि छः साल के बाद आप अगर खेत में पानी देना बंद करोगे तो आपने चारे के लिए जो पेड़ लगाए वो रहे ना, तो इसलिए मैंने बकरियों की जो इनकम है वो चार साल तक ही पकड़ी है। छः साल बाद बारिश के टाइम पर आप चार पाँच महीने तक बकरियों को खुला खेत में चरवाने के लिए छोड़ सकते हो, क्योंकि बारिश के टाइम पर ज़्यादा खरपतवार और ग्रास आती है तो बकरियां इनको खा सकती है और नीम के पौधे पूरी टाइम आपको बकरियों के खाने के लिए मिल जाएंगे। लेकिन मुर्गियाँ आप जब तक चाहे तभी तक पाल सकते हो। तीन चार साल बाद पेड़ इतने बड़े हो जाएंगे कि मुर्गियों को और ज़्यादा छाँव मिल जाएगी। अगर सिर्फ मैं मुर्गियों की ही बात करूँ तो आप सालाना दस लाख तक कमा सकते हो। ये तो हो गई कहने की बात, पर यह सब आपके करने के ऊपर है। अगर आप छोटे स्तर पर चालू करना चाहते हो तो तब भी आप चालू कर सकते हो। तो दोस्तों, ऐसा करके एक एकड़ वाला किसान भी चंदन भी लगा पाएगा और हर रोज़ के खर्चे को भी पूरा कर पाएगा, ना कि उससे ज़्यादा ही कमा लेगा। तो इस प्रकार आप अपने एक एकड़ खेत में चंदन लगाकर भी सालाना लाखों की कमाई कर सकते हो। और तीन चार साल बाद जब चंदन के हमें बीज मिलने वाले हैं तो उसकी इनकम हम आने वाले समय में देखेंगे। चंदन से आपको भविष्य में कितनी इनकम मिल सकती है इसका वीडियो ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके आप ज़रूर देखिए। इससे आपको अंदाज़ा लग सकता है कि आप चंदन से कितना कमा पाओगे।
तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइए, जिससे भविष्य में मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो याद से दोस्तों अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद दोस्तों।